Good morning students. In the previous video we have completed till the page number 60 और हमारा यहाँ का लास्ट पैराग्राफ से हम कंटिन्यू करेंगे। तो हमने यहाँ तक पढ़ लिया था कि जो ओल्ड मैन है वो वेंडर नूडल्स शॉप वाला वेंडर नूडल्स देता है ओल्ड मैन को और वो कहता है कि ये ले लो, ये बन चुके हैं। उसके बाद क्या होता है? Then the old man rose with a great effort old man इतना ज़्यादा भूखा रहता है, इतना थका हुआ रहता है, वो धीरे धीरे कोशिश करता है उठने की। He took the bowl between his shaking hands उसके हाथ जो थे वो पूरे कांप रहे होते हैं और वो बाउल लेता है नूडल्स का and went to the other basket और फिर वो अपनी दूसरी बास्केट की तरफ जाने लगता है। There while the vendor watched और जो नूडल्स बनाने वाला वेंडर है वो उसकी तरफ देखता है। The old man pulled aside the quilt तो एक जो कपड़े से सब चीज़ें ढकी हुई होती हैं, वो क्विल्ट का मतलब वो कपड़ा उसको हटाता है। Under until one could see the shrunken face of a small boy और उसको जैसे ही हटाता है तो उसमें एक छोटे से बच्चा रहता है उसके अंदर जिसका फेस बिल्कुल ऐसे श्रिंक हो जाता है भूख के मारे। Lying with his eyes closed और वो बच्चे का जो बच्चा है वो उसमें पूरा लेटा हुआ होता है और उसकी आंखें बंद रहती हैं। When the old man lifted the boy's head so that this mouth could touch the edge of the little bowl तो उसको सर से पकड़कर ओल्ड मैन उसको थोड़ा सा उठाकर उसको उसके माउथ की तरफ वो बाउल करता है। He began to swallow feebly until the hot mixture was finished और वो बिना अपनी आंखें खोले वो बच्चा उस नूडल्स को स्वॉलो करता जाता है, खाता जाता है जब तक वो ख़त्म नहीं हो जाती। Now come to page number sixty one. The old man kept murmuring to him और ओल्ड मैन खुद को मर्मर करता है there my heart there my child और वो ऐसा बोलता है कि ये खाओ मेरे बच्चे you are my child my heart your grandson said the vendor said the vendor तो जो नूडल शॉप वाला वेंडर है वो कहता है कि ये आपका ग्रैंडसन है मीन्स ये आपके बेटे का बेटा है। Yes said the old man the son of my only son वो कहता है हाँ मेरा जो एक बेटा है ये उसका बच्चा है। Both my son and his wife मेरा जो खुद का बेटा है और उसकी जो वाइफ है drowned while working on our land वो फ्लड के कारण पूरा डूब गए when the dykes broke जब अर्थ पूरा अर्थ से जब पूरी वाटर और सी लेवल से पानी आ गया तो वो उसमें बह गए। He covered the child tenderly and then और उसने फिर अपने बच्चे को मीन्स अपने ग्रैंडसन को कवर किया। Squatting on his haunches he ran his tongue carefully around the little bowl and remove the last trace of food. उसने धीरे धीरे करके पूरी नूडल्स उसे खिला दी। Then as though he had been fed be handed the bowl back to the vendor. और फिर जैसे ही उसने वो नूडल्स फिनिश कर ली तो ओल्ड मैन वो बाउल वापस देने के लिए वेंडर की तरफ मुड़ता है। But you have the silver bit, cried the vendor, yet more astonished when he saw the old man ordered no more. तो वो देखता है कि इसके पास सिल्वर बिट, सिल्वर कॉइन भी है, फिर भी ये इतनी सी ही नूडल्स ले रहा है, खुद के लिए नहीं ले रहा है। तो वो वेंडर बोलता है ऐसा कि तुम्हारे पास तो ये भी है पर तुम कुछ और ऑर्डर ही नहीं कर रहे हो। The old man shook his head. That is for seeds, he replied. Old man कहता है कि ये मेरी, ये that is for seeds, ये, ये सीड्स के लिए है ये coin. As soon as I saw it I knew I would buy seeds with it. जैसे ही मैंने इसको देखा तो मैंने सोच लिया था कि मैं इससे सीड्स खरीदूंगा। They ate up all the seeds and with what shall the land be sown again. इन लोगों ने सारी सीड्स ही खा ली तो अब हम उस लैंड में उगाएंगे क्या जब बीज ही नहीं है तो, सीड ही नहीं है तो। If I were not so poor myself, said the vendor. तो वेंडर कहता है अगर मैं भी अगर पुअर इतना ज़्यादा गरीब नहीं होता, I might even have given you a bowl, मैं ही तुम्हें खुद एक बाउल देता। But to give to a man who has a bit of silver, he shook his head puzzled. But to give to a man who has a bit of silver, पर तुम्हारे पास तो सिल्वर है इसीलिए मुझे लग रहा है कि मैं तुम्हें कैसे दूँ। I do not ask you brother, said the old man. तो वो कहता है ओल्ड मैन की पर मैंने तुमसे नहीं कहा कि मुझे और नूडल्स खाना है। Well I know you can not understand, और मैं जानता हूँ तुम नहीं समझोगे, but if you had land, अगर तुम्हारे पास ज़मीन है, you would know it must be put to seed again, तो तुमको लगेगा कि मैं उसमें फिर से बीज उगाऊँ, और there will be starvation yet another year. The best I can I can do for this grandson of mine is to buy a little seed for the land. Yes, even though I die I and other plants planted, the land must be put to seed. मैं चाहता हूँ कि अगर मैं मर भी जाऊँ और मैं ना भी रहूँ तो मैं इतना सीड खरीद के जाऊँ और अपनी लैंड में सीड उगाऊँ ताकि मेरे ग्रैंडसन को कोई दिक्कत नहीं है। He took up his load again, फिर उसने अपनी बास्केट वापस उठाई। His legs trembling, उसके पैर काँप रहे थे, and straining his eyes down the long straight street he staggered on. और अपनी बास्केट उठा के वापस से वो सीधा सीधा भूखा और बहुत ही स्टार्वेशन में परेशान होता हुआ वहाँ से चला जाता है। And here we have completed our story.